हाय फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ एक कप सूजी से मार्केट जैसा cake, बिना अंडे का, बिना बेकिंग सोडे का, बिना Butter का हम इसको बनाएँगे। इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। चलो recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। recipe बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ली है तीन चम्मच तेल। कोई भी तेल चलेगा, लेकिन सरसों का तेल इसमें यूज नहीं करना है। अब इसमें डालूँगी एक कटोरी चीनी। अगर आपके पास बारीक वाली चीनी नहीं है तो अब मोटी चीनी है, मोटी चीनी को आप मिक्सर जार में पीस के बना सकते हो। अब मैंने इसमें डाली है एक कटोरी दही। चीनी और दही को अच्छे से फेंट लेना है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए। तो सबसे पहले मैं दही को चीनी के साथ में अच्छे से फेंट लेती हूँ। देखो मैंने दही को अच्छे से फेंट लिया है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही साइड में रख देते हैं। अब मैंने लिया है एक मिक्सर जार। मिक्सर जार में डालूंगी मैं एक बड़ी कटोरी सूजी। आप कप से नाप के भी डाल सकते हो। सूजी को मैंने इसमें डाल लिया है। अब मैं सूजी को अच्छे से पीस लेती हूँ और सूजी का पाउडर हमें बना लेना है। सूजी को भी मैंने अच्छे से पीस लिया है, इस टाइप का पाउडर इसका बना लेना है अच्छे से। अब इसमें डालूंगी बैटर में जो हमने बनाया था, इसमें इसको डाल के इसको भी अच्छे से फेंट लेना है। बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। अभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, बाद में हम इसको पतला बनाएंगे। पतला बनाने के लिए इसमें हम दूध का यूज करेंगे, पानी का यूज इसमें नहीं करना है। मैं इसमें दूध डालूंगी। देखो इस टाइप का बैटर इसका बन गया है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब मैं इसमें डालूंगी हरी वाली तीन से चार इलायची मैंने ली है। आप चाहो तो इलायची का पाउडर भी इसमें डाल सकते हो। अब इसमें डालूंगी इनो। आप चाहो तो बेकिंग सोडा भी लाल डाल सकते हो, लेकिन इनो से ना काफ़ी अच्छा सा cake बनता है, सॉफ्ट cake बनता है। अब इसमें डालूंगी आधा कप दूध। दूध डाल के मैं इसको अच्छे से फेंट लूँगी। बहुत सारे लोगों के मन में सवाल आता है, अगर हम cake में इनो का यूज करेंगे तो इनो का फ्लेवर cake में आएगा, लेकिन इनो का फ्लेवर जो होता है ना cake में बिल्कुल भी नहीं आता है। आप ट्राई कर सकते हो, बेकिंग सोडे से ज़्यादा अच्छा इनो रहता है। देखो मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। थोड़ी देर के लिए हम इसको छोड़ देंगे, ज़्यादा नहीं, बस दस मिनट के लिए मैंने इसको छोड़ दिया। दस मिनट हो गए है। अब इसके ऊपर से थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डालूंगी और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ड्राई फ्रूट को भी इसमें डाल सकते हो। इसको भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमारा cake बनने के लिए बैटर जो है अच्छे से रेडी है। अब मैंने एक cake पैन लिया है। अगर आपके पास ये वाला पैन नहीं है, जो घर में छोटे साइज़ का पतीला होता है ना, आप उसका यूज कर सकते हो। थोड़ा सा मैं इसमें तेल लगा लूँगी। तेल लगा के क्या होता है, जो cake होता है ना वो पैन से बिल्कुल भी नहीं चिपकता है, आसानी से निकल जाता है। देखो मैंने पैन में अच्छे से तेल लगा लिया है। अब मैंने लिया है प्लेन वाला पेपर, जो घर में प्लेन वाला पेपर होता है ना, सिंपल वाला, उसकी मैंने कटिंग करके इसके साइज़ का बना रखा है। अगर आपके पास ये वाला पेपर नहीं है, आप मार्केट में मिलने वाला जो Butter पेपर होता है उसका यूज कर सकते हो। पेपर में भी मैंने थोड़ा सा ऐसे तेल लगा लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे बैटर। अच्छे से इसमें बैटर डाल लेना, पूरे पैन में नहीं डालना है, क्योंकि फूलने के बाद बाद में जो cake बनता है ना, बाद में फूलता है, फूलने के बाद उसका साइज़ जो होता है बड़ा हो जाता है। तो आधा पैन बैटर इसमें डालना है। इस cake को बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। अगर आप ये वाला cake नहीं बना पाते हो ना, आप कोई भी cake नहीं बना पाओगे, क्योंकि इसको बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है। इसके ऊपर से भी मैंने थोड़ी सी tuttifruitti ऐसे डाली है। अगर आपके पास ये नहीं है, आप ड्राई फ्रूट भी इसके ऊपर से अच्छे से डाल सकते हो।
देखो cake बनने के लिए अच्छे से रेडी हो गई है। अब मैंने ली है कढ़ाई। कढ़ाई को मैंने थोड़ी देर गर्म होने के लिए छोड़ दिया था। इसके ऊपर मैं स्टैंड रखूँगी। अगर ये वाला स्टैंड नहीं है, छोटी कटोरी का भी यूज कर सकते हो। छोटी साइज़ की जो कटोरी होती है उसका भी यूज कर सकते हो। मैंने स्टैंड रख लिया है। इसके ऊपर से मैंने रख ली है cake का पैन और हम इसमें ढक्कन लगा के इसको छोड़ देंगे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे में हमारा cake अच्छे से बन के रेडी हो जाता है। आधे घंटे में इसका ढक्कन हटाना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं एक घंटा, एक घंटा तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। आधे घंटे में ही cake हमारा रेडी हो जाता है। देखो आधा घंटा हो गया है। अब मैं इसका ढक्कन हटाऊंगी, आपको दिखाऊंगी। देखो जो हमारा cake है वो फूल के कितना बड़ा हो गया, कितना प्यारा सा कलर इसका आया है। और हाथ लगा के हम चेक कर सकते हैं। देखो बिल्कुल भी हाथ से नहीं चिपक रहा है, तो cake हमारा रेडी है। और किनारे से जो इसका कलर लग रहा है ना, ब्राउन सा कलर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है cake में यही है। इसका कलर ब्राउन होना चाहिए, ब्लैक नहीं होना चाहिए। अगर ब्लैक हो जाएगा तो cake जल जाता है, टेस्टी नहीं लगता है। देखो कितना प्यारा सा कलर इसका आया है किनारे से। अब ये बहुत ज़्यादा गर्म है, थोड़ी देर हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। ये ठंडा हो गया थोड़ा सा। अब मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में। और कितना प्यारा सा ये cake बना है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। देखो कितनी आसानी से ही निकल जाता है। और जिसके ऊपर हमने जो पेपर लगाया था ना, इसको भी हम आसानी से निकाल लेते हैं। बहुत ही आसानी से पेपर भी हमारा निकल जाता है। जो मैंने टूटी फूटी इसके अंदर भी डाला था ना, देखो cake के नीचे तक गई हुई हैं। इसी से हमारा cake कितना प्यारा सा लग रहा है। अब मैं इसको पलट लेती हूँ दूसरे साइड। एक cake का जो कलर आया ना, ब्राउन कलर, सबसे प्यारा जो cake में जो कलर होता है ना, ब्राउन कलर ही लगता है। ब्लैक कलर इसका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। देखो मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है। अब हम करेंगे इसकी कटिंग और बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग हो जाती है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सा cake बनता है। मार्केट में भी ये वाला cake हमें मिलता है, लेकिन मार्केट का जो cake होता है ना, इतना टेस्टी नहीं बनता है जो घर का, जो घर में बनता है। देखो इसकी कटिंग भी मैंने कर ली है और कितना सॉफ्ट सा ये cake हमारा बना हुआ है और कितना प्यारा सा बना हुआ है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि मेरी और भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। और इस cake को आप ज़रूर बनाएं, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा।